और सबसे जरूरी बात, अगर आप सपना देखने की हिम्मत नहीं रखते तो पूरा क्या खाक करेंगे। आप सभी को नमस्कार, कैसे हैं? कुछ बोलने की शुरुआत करूं तो ऐसे लग रहा है कि कहां से करूं, क्योंकि बोलने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन कभी-कभी कहते हैं कि शब्दों से जो बात समझ में नहीं आती, व्यक्ति जब सामने खड़ा होता है तो फीलिंग समझ में आती है। बात सही है कि नहीं है? कितने लोगों को मेरी फीलिंग समझ में आ रही है अभी? क्या फील कर पा रही हूँ शायद आज मैं अपने शब्दों से बयां नहीं कर पाऊंगी, लेकिन मुझे पूर्ण विश्वास है कि जो लोग इस स्टेडियम के अंदर बाय हार्ट बैठे होंगे तो मेरी बात को जरूर समझेंगे। क्या हम लोग बात कर सकते हैं? मुझे नहीं पता कि अगले दो मिनट बात कर पाऊंगी या पांच मिनट, लेकिन आज मुझे खुशी इस बात की है कि लास्ट टाइम इसी तालकटोरा स्टेडियम की स्टेज पर जब चढ़ी थी तो महागुरु जी यहाँ खड़े होके बोल रहे थे ओनली तीस सेकंड, लेकिन आज महागुरु जी ने एक बार भी ये नहीं बोला ओनली तीस सेकंड। तो महागुरु जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you so much. क्योंकि बदलता तो है समय, बस बदलने वाला चाहिए। यस और नो? नाम Jyoti Yadav है और यूपी के डिस्ट्रिक्ट मैनपुरी से बिलोंग करती हूँ। यह बिजनेस asclepiuswellness जब मैंने शुरुआत किया, जब मैंने ज्वाइन किया तो मैं एक स्टूडेंट थी, मैं पढ़ाई कर रही थी और पढ़ाई करते हुए मेरी बहुत बड़ी सोच, मेरी बहुत ज्यादा इच्छाएं नहीं थी। मैं बस ये सोचा करती थी कि अगर मुझे तीस पैंतीस हजार रुपए महीने कमाने का भी कोई ऐसा मैं कह सकती हूँ अवसर, अपॉर्चुनिटी या फिर कोई नौकरी, कोई जॉब मिल जाए तो भी जिंदगी ठीक ठाक कटेगी, क्योंकि बैकग्राउंड से मेरी फैमिली के अंदर खेती होती है, मम्मी मेरी आंगनबाड़ी के अंदर है और आंगनबाड़ी की सैलरी किसी को बताने की जरूरत नहीं है। पांच हजार पांच सौ के लिए जिस घर की महिला काम कर रही होगी, आप सभी लोग समझ सकते हैं कि उस परिवार के लिए तीस पैंतीस हजार रुपए की इनकम बहुत मायने रखेगी। यस और नो? asclepiuswellness मेरे परिवार में आया, मैंने भरोसा कर लिया, मैंने डिसीजन ले लिया कि मैं काम करूंगी, मैं इस बिजनेस के अंदर बुलंदियां छूंगी। लेकिन कहते हैं कि अगर आप भरोसा कर लेते हो, जरूरी नहीं कि आपकी सोच से मैच करे आपकी फैमिली की सोच। यस और नो? बात सही है कि नहीं है? मेरे परिवार की सोच मेरी सोच से मैच नहीं करी। आज मेरे जीवन में पहला दिन ऐसा हुआ है कि मेरे पिताजी और मम्मी दोनों लोग आज स्टेज पर आए हैं। इसके पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। इसके पहले सिर्फ ये हुआ करता था कि अगर मुझे लगता था कि अब पिताजी निगेटिव हो रहे हैं, चलो प्रोग्राम होने वाला है, पिताजी को ले चलते, ये रियल है।
मुझे लगता था कि मम्मी ज्यादा नेगेटिव बात कर रही हैं, चलो इस बार मम्मी को ले चलते हैं, क्योंकि हर बार मैं सिर्फ एक सोच लेकर के आती थी कि आज मम्मी को मोटिवेट करके ले आएंगे तो मम्मी अगले छह महीने तक कुछ नहीं बोलेंगी, आज पिताजी मोटिवेट होके आ जाएंगे तो हो सकता है अगले तीन चार महीने तक ऐसा कुछ नहीं बोलेंगे जो अभी तक बोलते आ रहे हैं। और ये सोच रख करके जिस लड़की ने शुरुआत करी थी बिजनेस की कि आज इन्हें मोटिवेट कर लें, कि आज उन्हें मोटिवेट कर लें, कि तीस पैंतीस हजार रुपए कमा लें, मैं रियल आपको बता रही हूँ, स्टूडेंट रहते हुए इस बिजनेस में जब कदम रखा तो जो लोग ये आज कहते हैं ना तुम्हारे लिए तो बड़ा आसान रहा होगा, तुम तो घर की इकलौती हो, तुम्हें तो ये बाधाएं आई नहीं होंगी, तुम्हारे तो माँ-बाप बहुत अच्छे होंगे, तुम्हारा तो भाई बहुत अच्छा होगा। कोई अच्छा नहीं होता, ये बिल्कुल सत्य है, कोई अच्छा नहीं होता। लेकिन उनको अच्छा बनाने के लिए एक बार हमें वो मेहनत, उस मैं कह सकती हूँ उस पराकाष्ठा से हमें गुजरना पड़ता है, क्योंकि संघर्ष में हर व्यक्ति अकेला है। यस और नो? मेरा वो टाइम जब मैंने शुरुआत किया था, मैं कहीं मम्मी को समझाती, कहीं पापा को समझाती, और शुरुआत के दौर में जब उम्र कम है, पढ़ाई लिखाई बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है, बैकग्राउंड फाइनेंशियली बहुत ज्यादा मजबूत नहीं है, तो मार्केट में भी आपकी कोई बात, आप क्यों नहीं बोल रहे, आपकी हर कोई बात सुनता है क्या? मार्केट में भी हमारी हर कोई बात नहीं सुनता। वो जो समय बीतता है ना, पूरे दिन फील्ड में रहना, सात आठ लोगों से प्लान करना, प्लान पे लगातार अलग-अलग तरीके के रिजेक्शन झेलना, उसमें कोई रिजल्ट नहीं आता। अरे तुम तो लड़की हो, तुमने लड़की होकर के इस बिजनेस को शुरुआत ही कैसे कर लिया, तुम्हें पता है ऐसे काम लड़कियों के लिए नहीं बनते, अरे तुम जानती क्या हो, अरे तुम्हें पता भी है इस काम में कितनी मेहनत करनी पड़ती है, तुम नहीं जानती बेटा कहाँ फंस गई, लली तुम घर पे जाओ, खाम खाई में तुम्हें किसी ने बेवकूफ बना दिया है। इस तरीके की बातें मैंने कितनी बार सुनी है, मैं गिनती नहीं दे सकती आपको। लेकिन एक बात तो मेरे अंदर भी आती थी कि अगर मैंने जीवन में कभी किसी का बुरा नहीं किया है तो वो ऊपर वाला, वो मेरा भोलेनाथ मेरे साथ गलत नहीं कर सकता, जीवन में मेरे साथ कभी गलत नहीं हो सकता। एक विश्वास, ना माँ बाप का साथ ना भाई का साथ। और उस लड़की की तो कहानी अलग होती है जिस लड़की घर में भाभी और आ जाए। मैं रियल बता रही हूँ, अभी तक शायद इस इन बातों को मैं ज्यादा शेयर नहीं करती थी, लेकिन आज तो मौका है तो जरूर बोलूंगी। अलग ही कहानी होती है उस लड़की की, क्योंकि भाई एक बात शायद कहना ना चाहे लेकिन भाभी कहलवाई देती है।
कहो, सुबह सुबह जाती हैं, शाम को आती हैं, इनके हिस्से का काम मैं करती हूँ, क्या ये झाड़ू पोछा भी लगाने लायक नहीं है? ये खाने के टाइम पे सुबह होती हैं, खाने के टाइम पे शाम को होती हैं, खाने के टाइम पे तो एकदम से आ जाती हैं, लेकिन काम करने के टाइम पे अकेली मैं होती हूँ। बहुत सारी चीजें मैं रियली आपको बता रही हूँ कि जितनी मेरी काउंसलिंग ये फ्रंट लाइन पे बैठे मेरे अपलाइन, मेरे सीनियर मुझे काम करने के लिए नहीं किए, उससे ज्यादा काउंसलिंग मेरे माँ-बाप ने, मेरे अपनों ने इस काम को छोड़ने के लिए करी। मेरे घर के अंदर पंचायत लगती थी, मैं लौट के आती थी, एक तो हारी थकी और पूरे दिन अलग-अलग तरीके की बातें सुनने के बाद जब लौटती थी पिताजी कहते थे कुछ नहीं हुआ लली, अभी भी छोड़ दो, कोई बात नहीं, ज्यादा नहीं फंसे होंगे, अभी भी छोड़ दो, तुम सच्ची बता रहे हैं, अभी भी समझ जाओ, तुमने किसी लड़की को डायमंड बनते हुए देखा? आज आपने देखा? सही कह रहे थे वो, नहीं देखा मैंने, लेकिन हर चीज की एक दिन शुरुआत होती है और अगर मेरे से पहले मेरे अपलाइन की टीम में कोई डायमंड बनती तो शायद ये पोस्ट नहीं पड़ती कि मेरी टीम की पहली नारी शक्ति diamond miss Jyoti Yadav from Mainpuri, ये पोस्ट ही नहीं पड़ती कभी। जो लोग लड़कियां होने पर मजाक बनाते हैं ना, सुबह को स्कूटी लेके निकलती है तुम्हारी लड़की, शाम को आती है, अरे मेरे अपने, जिन्हें मैं भाई कहती, जिन्हें मैं बुआ कहती, जिन्हें मैं मामा कहती, जिन्हें मैं फूफा कहती, जिन्हें सब कुछ कहती, मैं मानती भी हृदय से, आज भी मानती हूँ। अभी हमारे महागुरु जी वेद प्रकाश सर बोल के गए कि घर से निकाल दिया लेकिन बाप का दर्जा कम नहीं हुआ। रियल बता रही हूँ, आज भी आप सब मेरे हृदय में रहते हो क्योंकि आप सभी मेरे अपने हो। आपको मैं दिल से नहीं निकाल सकती, लेकिन तकलीफ तो बहुत हुई जब आपने मेरे पीछे पीछे ही बोला, तुम्हें पता है उनकी लड़की तो करोड़पति बनने चली है, तुम्हें पता है उनकी लड़की तो बिना पढ़े डॉक्टर बन गई है, अगर तुम्हें घुटनों में दर्द हो तो दवाई जरूर ले लेना। हंस रहे हैं वो भी कहते हुए और हंस रहे हैं वो भी सुनते हुए, जिन्हें ना तो लेना है प्रोडक्ट, जिन्हें ना ही उससे कोई मतलब है। मैं भी एक बात सोच लेती थी, अगर लोगों को कहने में इतना ही मजा आता है तो भैया किसी को ले लेना तो कुछ दिन तक क्या जाता है। मेरे सामने किसी को बोलने की हिम्मत नहीं थी। मेरे अपलाइन एक बात कहते थे, अगर तुम्हें सौ की सौ तारीफ सुननी है तो कम से कम तुम्हें मरना पड़ेगा। मुझे मरना नहीं भाई, मुझे ऐसी तारीफ नहीं सुननी।
अगर तुम जिंदा हो तो तुम्हारी निंदा होगी और मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता ऐसी निंदा से, जिस निंदा के होते हुए जो लोग चैलेंज करते थे Jyoti Yadav को कि लड़की होके ऐसे काम में गई हो जिस काम के अंदर टीम बनती है, टीम टूटती है, लोग सुनते नहीं है, लोग मजाक बनाते हैं। एक शहर से दूसरे शहर जाने का बिजनेस है, एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश जाने का बिजनेस है। आज उनसे ही कहना चाहती हूं, अब किसी लड़की को नादान समझ के इस तरीके से मत बोलना, क्योंकि Jyoti Yadav को तुमने चैलेंज किया था तो एक जवाब लेकर के जाइए कि टीम जो आप दो तीन की टीम के लिए चैलेंज करते थे, वो दो तीन की टीम वो सौ पचास की बनी, वो हजार दो हजार की बनी, वो दस से पंद्रह हजार की बनी, और आज वही टीम बीस हजार की संख्या को क्रॉस कर चुकी है। बीस हजार परिवार। कौन जुड़ेगा तुम्हारी कंपनी में? प्रोडक्ट बहुत महंगे हैं, ब्रांड बेचते हैं, ब्रांड, और ब्रांड की कीमत सस्ती नहीं होती भाई, नहीं होती। मिले हमें वो लोग शुरुआत में, जब मैं भी स्कूटी से, सामने वाला भी प्लेटिना से, और हमको बोल रहा है कब से शुरू किया है? हमने बोला बस अंकल जी अभी अभी तीन चार महीने हुए हैं। बोला अठारह साल हो गए हैं, अठारह साल के एक्सपीरियंस से बोल रहा हूं। हमने बोलो प्रभु क्या बोल रहे हैं आप? बोले एमएलएम में जो बोला जाता है वो होता नहीं है, एमएलएम में जो लोग दिखाते हैं वो अकाउंट में आता नहीं है, जो लोग बोलते हैं वो सिर्फ कागजों पे होता है, अकाउंट में कभी नहीं आता। तो सुन के जाइए कि आज इस asclepiuswellness के अंदर एक गांव की लड़की जिसने शुरुआत किया तो फर्स्ट पे आउट मेरा भी दो हजार पांच सौ का बना, और लोगों ने बोला कि हजारों तो कोई भी दे देगी, हजारों तो यहां से आ जाएगा, हजारों तो वहां से आ जाएगा, अरे आएगा कहीं से हजारों। हमने भी एक बात सोच ली, जब तक लाखों का पे आउट नहीं बनेगा तब तक तुमसे सामना नहीं होगा। और सिक्स रैंक हुआ, टोपाज रैंक हुआ, एक लाख पचास हजार रुपए का जब वन वीक पे आउट आया, Jyoti Yadav खुद उनसे मिलने गई कि सर जी देखो अकाउंट में ही आया है, और टीडीएस कटने के बाद पूरा एक लाख बयालीस हजार पांच सौ नेफ्ट हुआ है। फिर भी पता क्या बोला, पता क्या बोला, तुमको आ गया, तुम्हारी वजह से कितनों को आ गया। मैं समझ गई भाई इसके सवाल खत्म होने वाले हैं, अब इसको दोबारा मिलने आने की जरूरत। सोशल मीडिया का बहुत बहुत धन्यवाद, जहां बैठे हो वहीं से प्रचार, कोई दिक्कत नहीं। मैंने भी एक बात बोल लिया कि जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी करके अपनी उंगली को दर्द देने की कोई जरूरत नहीं, उसको गर्म कर लो भाई, गर्म करो तुम, अपने आप ही आएगा। रही को छोड़ के ऐसे भागेगा जैसे कि वो उसमें बिल्कुल रहना ही नहीं चाहता। रियली बता रही हूँ। और वो गर्मा गर्मी का माहौल 2022 से शुरुआत हुई। 2022 में 1.5 लाख रुपए का मुझे पे आउट आया था। 1 जनवरी को मैंने लिया था। वो 3 दिन गर्मा गर्मी रही, थोड़ा सा सोचा होगा तब तक मैंने फर्स्ट यहाँ से अचीवमेंट लिया आईफोन। और पता है क्या बोला, आईफोन लिया है आपने, किस्तों पे लिया होगा। हमने मैं किस्तों पे लेंगे 3600 वाले, कहना नहीं चाह रही थी मैं, किस्तों पे लेंगे वो जो ऐसे वैसे वैसे चूरन चटनी और फलाना ढिमका। हम एसलीपीएस करते हैं, ब्रांड है ब्रांड, और हमें किस्तों पे लेने की जरूरत नहीं है। आईफोन लेने के बाद वो गर्मा गर्मी शांत नहीं होने दी। फिर से एक तारीख आई 31 मार्च 2022, और यही लड़की जो टोपाज थी अगले 3 महीने के अंदर 2,52,000 के पे आउट के साथ रूबी स्टार बनकर उसके सामने आई, रूबी स्टार रैंक। और पता है फिर उन्होंने क्या कहा, अरे सुनना चाहते हैं, अब तो हमें लगता है कि तुम कर जाओगे, क्या ऐसा कुछ हो सकता है? हमने बोला सेटिंग नहीं, काम कर भाई, काम करेगा तो सब कुछ होगा। बोला नहीं हम तो 18 साल, टैग लगा लिया उसने, I am 18, I am 18, तू लगा ले टैग। और आज भी बड़ी खुशी होती उसको देख करके मुझे, ना बाइक बदली, ना वो, ना उसका ईगो और ना उसकी शकल सूरत। वो 2,52,000 का पे आउट, गर्मा गर्मी बनी रहनी चाहिए माहौल के अंदर, और वो गर्मा गर्मी आज दिन तक बरकरार रखी। फिर से एक डेट आई, जिस डेट का मैं कह सकती हूँ वो 31 अक्टूबर 2022, आज भी जाकर के सोशल मीडिया पे चेक कर लेना, Jyoti Yadav का सफायर रैंक हुआ और फिर से 1 वीक पे आउट बनाया, दुबई के ट्रिप के साथ में बनाया, वो 3,60,000 रुपए का आया। 3,60,000 रुपया एक बार में। क्या लगता है गर्मा गर्मी शांत होने दी होगी ना, क्योंकि हमें मेहनत करने की जरूरत नहीं है। गर्मा गर्मी लगातार रहेगी और बनी रहेगी माहौल के अंदर। बोला अच्छा तो पैसा तो आता है लेकिन कुछ दिखता नहीं है। हमने कहा क्यों नहीं दिखेगा तुमको भाई, क्यों नहीं दिखेगा? बोला हमने सुना तुम कार लेने वाली हो। हमने कहा बिल्कुल लेने वाले हैं। और हमसे कहा उसने 5-7 लाख से ज्यादा की मत लेना। हमने कहा क्यों अंकल जी? बोले छोटी छोटी कारें ही लड़कियों पे सूट करती हैं। लड़कियों पे क्या सूट करती तू आदमी कैसे बता सकता है? वो तो लड़की बता सकती है क्या सूट करता है क्या नहीं करता है।
अरे मेरे ऊपर सेंट्रो सूट करेगी कि अल्टो सूट करेगी, ये तो मैं लड़की हूं तो मैं जानूं, तू कैसे जानता है भाई कि मेरे ऊपर क्या सूट करेगा? वो बोला कि पांच सात लाख की लेना, और पता है क्यों बोला? क्योंकि उसकी औकात यहीं तक जाने की थी। लेकिन Jyoti Yadav ने अपनी फर्स्ट कार का अचीवमेंट ही चौदह लाख रुपए की कार से शुरुआत किया, किया सोनेट से किया। गर्मा गर्मी बंद नहीं होने देंगे ना, वो सो जाए चैन से और हम ना, हम नहीं सोने देंगे भाई, क्योंकि उसने बिल्कुल गलत व्यक्ति का चुनाव किया चैलेंज करने के लिए। चैलेंज किया था उसने, लड़की होकर के कभी दिखा देना, हजारों के नेटवर्क को बिल्डअप करके, अरे लड़की होकर कभी दिखा देना, एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में बिजनेस पहुंचा करके, लड़की होकर के कभी हमें दिखा देना कि तुम्हारी टीम में कितनी महिलाएं सफल हैं। आज Jyoti Yadav की टीम के अंदर महिलाओं के अचीवमेंट बताने की कोई अलग से एक्सप्लेनेशन देने की जरूरत नहीं है। और उस गर्मा गर्मी को बरकरार रखने के लिए फिर से एक रैंक किया चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस, और जिस रैंक का नाम स्टार सफायर और वन वीक पे आउट आठ लाख पचास हजार बना के दिखाया, और वो आज भी वही है, नहीं बदला वो। और तुम्हें क्या लगता है हम उसको बदलना चाहते हैं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ऑडियंस भी होनी चाहिए भाई। तुम्हारी पोस्ट पड़े तो देख करके कमेंट ना करने वाला भी होना चाहिए, पोस्ट पड़े तो रात भर ना नींद आए, ऐसा भी कोई होना चाहिए। और ऐसे हैं बहुत सारे हैं ऐसे, और आज ये वीडियो तो जरूर देखेंगे जिन्होंने कह दिया था मेरे से, गुरुजी स्टार सफायर की शुभकामनाएं आपको बहुत बहुत, हमें तो खुशी तब होगी जब तुम डायमंड बनोगे। भैया डायमंड हम बनेंगे, तुमको खुशी काहे होगी, किस लिए होगी तुमको? ये कहो ना कि चैलेंज कर रहे हो, स्टार सफायर बन गई तो डायमंड बन के दिखाना। और आज Jyoti Yadav ये बात कह रही इस स्टेज पे खड़े होकर के कि ताल कटोरा स्टेडियम के अंदर सफायर बनी थी मैं, और अठारह फरवरी दो हज़ार तेईस को बनी थी आगरा सूर सदन के अंदर मैं स्टार सफायर बनी थी, और फिर से ताल कटोरा हुआ। और आज, आज की तारीख कोई आम तारीख नहीं है, चौबीस जून ये स्वर्णिम अक्षरों से लिखी जाएगी, क्योंकि जिस जिसने चैलेंज किया था आज Jyoti Yadav उनके लिए एक जवाब बनके, डायमंड बनके उनके सामने खड़ी है, डायमंड बनके उनके सामने खड़ी है। जो मेरी सबसे बड़ी कमजोरी बताया करते थे लोग कि तुम एक लड़की हो, रियली में आज मेरी सबसे बड़ी ताकत है ये कि मैं एक लड़की हूं। आज मेरी सबसे बड़ी ताकत है ये।
मैं क्या कहूं आपसे, लोग वो वो बोल जाते हैं जो बोलने लायक नहीं होते। लोगों ने इतना कुछ मेरे माँ बाप से, मैं कह सकती हूँ, इस तरीके की बातें करी जाके, तुम्हें पता है तुम्हारी लड़की पूरे पूरे दिन कहाँ रहती है। अब उन्होंने क्या मेरे जीपीएस लगा रखा है, उनको पता होगा कहाँ कहाँ रहती है। मेरे भाई को कॉल करते, भाई यहीं दिल्ली में रहा करते थे, रियल बता रही हूँ। भाई साहब का कॉल पहुंचता पांच बजे, कहाँ है तू? भैया वो मैं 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 बस इतना ही, सीधी पहुंच घर। और तुम अगर लड़की होकर के, लेडीज होकर के यहाँ बैठी हो और तुम्हारे ऊपर भी इन बातों का फर्क हो रहा है, तो सच में तुम लड़की लेडीज हो ही नहीं। रियल बता रही हूँ, मेरे ऊपर कोई फर्क नहीं। पापा बोलते सीधी घर आ, बिल्कुल पापा अभी आई, लेकिन नौ बजे से पहले मैं कभी नहीं आई, ये मेरा कमिटमेंट था। पापा बोले कि आज शाम को खेत में गेहूं कटने के लिए कटर लगेगा, जानते हैं ना, चार बजे लगेगा, पूरे दिन का जब धूप पड़ता है ना तो अच्छा उसका भूसा बनता है, इसलिए तो पापा ने बोला शाम को चार बजे कटर लगेगा, आज तू टाइम से आ जाइयो। हमने बिल्कुल आएंगे, यस, लेकिन हम कभी नहीं आए। आज मैं कह रही हूं आपसे, मम्मी बोलती थी कि अगर आज तू शाम को लेट आई, हमारे यहाँ पर क्या पुराने गेट लगे उसको सांकर बोलते हैं, कुंदी नहीं बोलते हैं, हम सांकर नहीं खोले, हमने बिल्कुल मत खोलो, नहीं आएंगे। ताई के घर से कूद के आई मैं, लेकिन आई अपने ही टाइम पे आई मैं। ढीठ तो बनना पड़ेगा, क्योंकि आपके परिवार को आपकी सफलता भी चाहिए, आपके परिवार को वो मान सम्मान इज्जत सब कुछ चाहिए, और आपके परिवार को चौबीस घंटे आप सामने भी चाहिए। ये सारी चीजें एक साथ नहीं हो सकती, हमें अपने हिसाब से करना है, क्योंकि बिजनेस मैंने ज्वाइन किया, डिसीजन मैंने लिया, फील्ड में जाकर के लोगों ने चैलेंज मुझे किया। आप सोच के देखो, वो चैलेंज एक्सेप्ट करने की बजाय अगर मैं घर बैठ जाती तो आज उन्हें जवाब देने के लिए कैसे खड़ी होती? नहीं खड़ी हो पाती ना मैं। उनके चैलेंज के जवाब के लिए बस एक बात काफी है कि मुझे जिस जिसने चैलेंज किया है वो सोना नहीं चाहिए। और रियली बता रही हूं महागुरु जी कि जितनी खुशी कार की नहीं है उससे ज्यादा खुशी हमें नवासी नब्बे नंबर की होती है। रियली बता रहे हैं आपको, ये दिल की बात है मेरी। मेरी कार कई ऐसी जगह पे गई जहां पर मैं पहली बार गई बिजनेस प्रपोजल के लिए, और कार किसी ने खड़ी देखी और आए, क्यों बहन जी क्या आप awpl करती हो? हमने हाँ करते तो हैं। अब मैं भी सोच रही किधर लिखा तो है नहीं awpl, कार पे भी नहीं लिखा awpl। वो मैंने आपकी कार देखी नवासी नब्बे, ये, ये वाले नंबर की कारें तो awpl में रहती हैं। आप मुझे बताइए, जिनके अपलाइन ऐसे हों, जिनकी सोच ऐसी हो कि एक दिन ऐसा आएगा कि कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक नवासी नब्बे दिखाई देगी, तो क्या लगता है हमारी और आपकी दो दो चार चार अगर होंगी तो बढ़िया होगा कि नहीं होगा? बढ़िया होगा कि नहीं होगा? महागुरु जी आज पहली कार है मेरे पास नवासी नब्बे, लेकिन समय अब ज्यादा नहीं है क्योंकि माहौल में गर्मा गर्मी बनी रहनी चाहिए। आज वो देख रहा होगा कि लड़की तो डायमंड बन गई, आज वो देख रहा होगा ये जाकर के बोल के तो आ गई, तो वो देखेगा बस प्रोसेस बाकी है, जो भी उसका आईटीआर वगैरह क्या होगा बोलते हैं, मुझे तो बोलना भी नहीं आता क्या क्या बोलते हैं, वो जो भी करेगा सीए करेगा, वो सारी चीजें होने के बाद अगले दो से तीन महीने के अंदर देखना ये लड़की जैसे लोग कहते थे गांव की रहने वाली हो, कृपया करके सावधानी से काम करें क्योंकि गांव के भोले भाले लोगों को ये कंपनियां फंसाती हैं और चली जाती हैं। अरे देखो कान खोल के, यही गांव की रहने वाली लड़की आज चौदह लाख की कार चलती है और अगले तीन महीने के बाद कम से कम कीमत साठ लाख की होगी। ऊपर वाली महागुरु जी के ऊपर डिपेंड है कितने की करवाएंगे वो। कम से कम कीमत मैं आपको बता रही हूं, चैलेंज, और हम उसकी पूंछ उखाड़ के ना रख दे तो नाम Jyoti Yadav नहीं, रियल बता रहे हैं बिल्कुल। कुछ लोग मेरे से बोले आप ऐसे क्यों बात करती हो, तो हमने बोला क्यों, आपको क्या तकलीफ? वो हमको ऐसे लगता है जैसे आप लड़ रही हो, तो हमने कहा तुमने ऐसा कुछ कर रखा होगा इसलिए तुमको लग रहा है, हम तो सीधी ही बात कर रहे हैं। बोले नहीं नहीं, आप इस तरीके की बात इसलिए करती हो क्योंकि आपको घमंड है। हमने कहा घमंड किस बात का भाई, मुझे पता है कि मैंने कहां से शुरुआत करी है, मुझे पता है कि मुझे कहां तक जाना है, मुझे ये भी पता है कि आज मैं यहां तक कैसे आई हूं। तो क्या लगता है ये बातें घमंड की नहीं है, लेकिन आप अगर टिके रहना तो आज किसी भी सीट पर जरूर बैठे हो, अगले तीन साल के बाद आपको स्टेज पे आना है। ये स्टेज आपका welcome करेगा, ये स्टेज आपके स्वागत में खड़ा होगा। और रियली बता रही हूं, जितने लोग मुझे चैलेंज किए, जितने लोग मुझे लड़की होने पर ताइने मारे, उन सारे ताइनों को धुल के रख दिया हमारे एमडी साहब ने, क्योंकि उन्होंने बोला कि अगर लड़की होके डायमंड बन गई ना तो बारह लाख चालीस हजार नहीं पूरे पांच लाख ज्यादा दूंगा। इसीलिए जो चेक था ना वो बारह लाख चालीस हजार का नहीं, वो सत्रह लाख चालीस हजार का था। आप सोच के देखिए, सत्रह लाख चालीस हजार एक ऐसे गांव की लड़की के अकाउंट में, जो लड़की के घर में अगर शादी करने के लिए चले जाओ ना तो हमारे यहाँ पर तीन से सात लाख रुपए का दहेज बहुत है। मैं अपनी स्थिति बता रही हूँ, मैं अपनी और कजन्स की स्थिति बता रही हूँ, लेकिन आप मुझे बताइए वो लड़की अगर तीन से सात लाख रुपए जिसकी पूरी जिंदगी <laughs> निपटा दी जाती, भेज दी जाती, वो लड़की अगर यहाँ पर सत्रह लाख चालीस हजार का पे आउट बनाई है तो यहाँ बैठा हुआ प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक शख्स अगर मुट्ठी बांधे तो बनेगा कि नहीं बनेगा?
कुछ तो महागुरु जी हमसे पूछ भी लिए, ये चेक ही आया अकाउंट में आया है। हमने कहा तू बस देख एक तारीख को आएगा, <laughs> तू चिंता बिल्कुल मत कर। आप मुझे बताइए, मेरे अकाउंट में पेमेंट आएगा, मैं डायमंड बनूंगी, मैं सफलता लूंगी। लोगों को इतनी पड़ी क्या है? पड़ी इसलिए है क्योंकि उनको ये लग रहा है कि इसको हम चैलेंज करके आए थे और अगर ये बन गई तो फिर तो नाक तो हमारी कटेगी और वो अपनी नाक कटवाना नहीं चाहेंगे। और तुम्हें क्या लगता है वो लोग थोड़ी बहुत कोशिश करेंगे? वो पूरी पूरी कोशिश करेंगे, कहीं तुम्हारे माँ बाप को भड़का करके, कहीं तुम्हारे भाई को भड़का करके, कहीं तुम्हारे घर वालों से कुछ कह करके, लेकिन तुम मत रुकना। अगर तुम लड़की हो, अगर तुम लेडीज हो, तो बस आपसे इतना कहना चाहती हूं कि रुकना मत आप। अगर आप लगातार छोटे छोटे कदमों से ही सही अगर आगे चलती रही तो डेफिनेटली श्योर एक दिन आपकी लाइफ में भी ये सत्रह लाख चालीस हजार का पे आउट, ये डायमंड रैंक का बेल्ट और ये साठ लाख से ऊपर की कार आपकी लाइफ में भी आपका इंतजार कर रही है। बस आप लगे रहना, बस आप लगे रहना, बस आप लगे रहना। और एक लास्ट में आपसे बात कहना चाहती हूं, हार नहीं मानती लड़कियां, लेकिन लोग हराना चाहते हैं। ये कह करके कि लोग तुम्हारे बारे में क्या-क्या कहेंगे, ये कह करके कि लोग तुम्हारे बारे में क्या-क्या कहेंगे, लोग तुम्हारे, तुमको डराना चाहते हैं। और आपको क्या लगता है अगर Jyoti Yadav डर जाती तो यहाँ खड़ी होती? अरे सबने ऐड देखा होगा कि डर के आगे जीत है। मुझे नहीं पता वो ऐड कैसा है, लेकिन मैं ये कह सकती हूँ कि एक बार अपने डर का सामना करो कि मैं कर सकती हूँ और मैं ही करके दिखाऊंगी, तो अगला दिन आपके लिए वो सूरज होगा जो आपकी लाइफ के अंदर पूरा यू टर्न लेकर के आएगा। और आपकी जिंदगी जो अभी तक किसी भी हालात में थी, आज आप किसी के ऊपर डिपेंड हो, आज आप किसी खर्चे पे अपना खर्चा चलाती हो, किसी से दस रुपए मांग के खर्च करती हो। अरे तुम किसी भी घर में ब्याह गई, कोई अंतर नहीं है। अगर तुम्हारा पति कुछ भी करता है, बात खरी है लेकिन बिल्कुल सही है। अगर आप तो आपका पति कुछ भी करता है और आप उसके पैसे खर्च कर रही हो तो अपने आप को देखो कि तुम्हारी वैल्यू क्या है। अगर किसी अच्छे बाप की बेटी हो और बाप के पैसे खर्च कर रही हो तो अपने आप को आंको कि तुम्हारी वैल्यू क्या है। और कई सारे लोग, कई सारी महिलाएं हमें ऐसी मिलती हैं जिनके पति फौज में होते हैं और वो बिना नौकरी करे फौजन हो जाती हैं। और रियली बता रही हूँ, उनको पता क्या लगता है, ये सैलरी तो सिर्फ मेरे लिए है। इससे बड़ी गलतफहमी दुनिया में कोई है ही नहीं, इससे बड़ी गलतफहमी कोई नहीं है। किसी के पति टीचर हैं तो उनको लगता है कि नहीं नहीं मैं तो मास्टरनी, घर बैठे मास्टरनी बन जाती है, उनकी सैलरी तो मेरी है। और कोई कोई तो इतने अच्छे व्यक्ति होते हैं जो ये कह और देते हैं कि नहीं नहीं तुम्हें करने की कुछ जरूरत ही क्या है, मैं कमा तो रहा हूं ना। ऐसे लोगों से बस एक बात सुनना चाहेंगे, हमने भी बोला अगर इतनी चलती है आपकी तो सोलह हजार कीजिए नेफ्ट। अगला जवाब, उनसे तो पूछ लूं।
क्या वैल्यू है आपकी? पैदा हो गए, किसी की बेटी बन गए, बड़े हुए तो किसी की बहन हो, शादी हो गई तो किसी की पत्नी हो, अगर बच्चा हो गया तो किसी की माँ हो, किसी की पुत्र वधू हो। लेकिन एक बार अपने आप से सवाल करो, तुम कौन हो? तुम कोई नहीं हो। तुम सिर्फ वो हो जो सुबह चार बजे उठने के बाद दस बजे तक लगातार लगी रहती हो। उसके बाद भी एक व्यक्ति का जवाब आता है, आखिर तुमने पूरे दिन किया ही क्या है? और ये सुनने के बाद भी अगर तुम्हारी आत्मा तुमसे ये नहीं कहती कि मुझे कुछ करना चाहिए, तो इससे बड़ी बेइज्जती और है ही क्या। मैंने भी कहा, मेरी मम्मी मेरे से एक बात कहती है, कितने भी कुछ भी बन जाओ, रोटी तो बनानी पड़ेगी। मैंने बोला कोई दिक्कत नहीं, खरीद लेंगे। मम्मी बोलती है ये मुझे लगता है कंपनी वाले पूरा इसका ब्रेन वॉश कर दिए हैं, कुछ तो सीख ले, सीखना पड़ेगा। अरे तू कुछ नहीं तो अच्छे से कपड़े नहीं धुलती तो हमने कोई दिक्कत नहीं, लॉन्ड्री वाला लग जाएगा। मम्मी बोलती अब तू ज्यादा उड़ रही है। मम्मी क्यों ना उड़ूं, क्योंकि आज हमारे एमडी साहब ने ये बोल रखा है कि अभी तक तो महागुरुजी दिया करते थे चाबी, वो उसकी ऑडी की, बीएमडब्ल्यू की, इसकी उसकी, लेकिन हम हमारे महागुरुजी हेलीकॉप्टर की भी चाबी देने के लिए आएंगे, तो मैं क्यों ना उड़ूं भाई, मैं क्यों ना उड़ूं, मैं क्यों ना वो सपने देखूं जो सपने मेरे सामने किसी के साकार हो रहे हैं। और सबसे जरूरी बात, अगर आप सपना देखने की हिम्मत नहीं रखते तो पूरा क्या खाक करेंगे। अगर सपना देखने की हिम्मत रखते हैं।